देपरियाग घूमी शिरीराम की देपरियाग संगम दो पवित्र नदियों का जहां एक तरफ है अलकनंदा नदी जो की आरी आपकी बद्रीनाद दाम से तो दूसरी हो रहा है भागी रती नदी जो आरी आपकी गंगोतरी दाम से और जब इन दोनों का मिलन होता है संगम होता है तो जनम होता है मा िल धाटो सब्सक्दायर दोस्तों आपका स्वागत लो छी में दोस्त मैं मैं आपको लेकर आ चुपा हूँ सबसे पवूत्र संगम पर सबसे भड़े संगम के देप्रियाख संग develops जम यहां के संकूनज्गं करते हैं यहां पर आप कहा का दर्शन कर सकते हैं सारी जानकारी देन वाला तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तब आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजगा शेयर कीज़ा कोई क्वेरी हो कमेंट बॉक्स बताएगा हर हर कंगे जैमा कंगे और इस सफर की शुरुवात करी मैंने हरी दुआर से दिखातों आपको आगे तो दोस्तों सबसे पहले बात करते कि हम देव प्रियाक पहुँच के है सकते है देव प्रियाक पहुचने का जो नीरस्ट रेलवे स्टेशन है वो है योगनगरी रिशी केश जिसका कोड है YNRK योगनगरी रिशी केश रेलवे स्टेशन से देव प्रियाक जो है करीब 70 किलोमेटर से है जिसको आपको बस ही कवर करना पढ़ेगा और आप टेक्सी का ओप्शन भी आप रख सकते हैं सैकिंड स्टेशन आपको पढ़ेगा हरीद्वार जंचन जिसका कोड है HW हरीद्वार जो है ओल आवर इंडिया से वैल कनेक्टेड है अगर आपको रिशी केश के लिए ट्रेन में जाती है तो बड़ी है वो भी आपको बाई टेक्सी और बाई बस ही कवर करना पड़ेगा और कोई ओप्शन आपका नहीं है थर्ड है आपको बाई कार या अपने ट्रांसपोर्ट सा रहा है तो रोड की कंडिशन काफी अच्छी है और आप जो बाई रोड जो है easily देप्रियात कवर कर सकते है वाकि मैंने जो सफ़र करा है मैं दिल्ली से पहले हरीद्वार आया हूँ वो मैंने आपको लाश्ट व्लोग में बताया मैं दिल्ली से हरीद्वार कैसा है कौन सी ट्रेंसा है अब यहां से रिशी केष जाने वाला हूँ और फिर रिशी केष से देपरियाक के लिए बस पकड़ में अगर आप गर घरी दोबर जंचेन उतारते हैं तो भारी आपको बसड़ा मिल जागा जहांसे आपको easily रिशी केश के लिए लगातार आपको बसेस मिल जाएंगी और ड्रेक बस भी मिल सकती है आपको देपरियाक के लिए साथी साथ यहां से प्राइविट बसेस भी चलती है सुवह पांच वजे के बाद बहुत से भी आप easily देपरियाक को सकते हैं बाकि आपको ओली, जोशी मट, रुद्र परियाग, गोपेशवर, चमोली, उत्तरकाशी कहीं पर भी जाना है तो आपको रिशी केश या हरीद्वारी आना पड़ेगा यहां से आपको बसेस मिल जाएंगी तो चलिए लेके चलता हूँ आपको आगे का सफर दिखाता हूँ और इस समय मैं हूँ हरीद्वार रेलबेश टेशन पर यहां मेरे पीछे देख रहे हैं और भार निकल के हम चलते फिर रिशी केश की और फिर रिशी केश से देपरियाक की और हर हर गंगे जैमा गंगे रेलबेश स्टेशन और ठीक बिलकुल उसके बाहर ही है आपका रोडवेश बस अड़ा यहीं से आपको बसस मिल जाएंगी यह देख रहे हैं और यहीं से आपको रिशी केश के लिए बाहर से बसस मिल जाएंगी क्योंकि यह जैसे बस आ रही है तो सीधा रिशी केश के लिए आपको बस मिल जाएंगी और आपको और और कहीं जाना तो अंदर से आपको आकले बसेस मिल जाएगी यह देख रहा है यह आप देख रहे हैं यह प्राइविट बसेस घड़ी है जो कि पहाडों की और जाती है और यहाँ से रोटर पर्याग गुप्त काशी देवर्याग पोड़ी यहां से आपको शरी नगर सब जगा के यहांसे बसेस मिल जाएंगी सब्से tiise places और यह जाएंग यह देख रहा है यहूँ तो फैनली children दोस्तों मैं पोच चुका हूँ देव प्रियाग और यह देख रहें आप सुन्दर नजारा देव प्रियाग का संगम महा संगम और यह पवित्र संगम यही से जनम हुआ मागंगा का ड्रैक्ट मैंने हरीद्वार से देव प्रियाग के लिए बस पकड़ ली ती जिसके फेर मैं प्राइविट बस से आया और करीब दो घंटे जरने करने के बाद इस सुन्दर व्यू इस सुन्दर नजारे के बाद एक पवित्र दर्शन करने में पोच चुका हूँ चलिए अब आपको नीचे लेके चलता हूँ नीचे भी दिखाता हूँ सामने रगुनात मंदिर है तो वहाँ के दर्शन कराता हूँ संपूर दर्शन कराता हूँ वीडियो को स्किप मत कीजेगा लेके चलता आपको को आगे यहाँ सुन्दर नजारा देफ्रिया का बहुत ही सुन्दर और अद्बुद नजारा और वह सामने आप देख रहे है रगुनात मंदिर जो की समर् और यह रोदर रोप से बहती भागी रती नदी और जब इन दोनों का मिलन हुआ तो जनम हुआ मा गंगा का यह आप देख रहे हैं मा गंगा और यहां से फिर रिशिकेश हरी दुआर होते वे गंगा सागर में जा मिली मा गंगा यह देख रहे हैं आप सुन्दा नजारा और व्यू देखें क्या व्यू हो रहा है बहुत ही जबरदस्त व्यू है और यह सामने यूनिवर्सिटी बन रही है और यह चोटा सा शेयर बसावा है देव परिया बहुत ही सुन्दर व्यू है चलिए आपको नीच लेके चलता हूं बस जो है आपको बिल्कुल ओन रोड उता आपको नीच जाने के लिए और यह आप शोर देख रहे हैं कितना तेश शोर है भागी रती नदी का बहुत ज्यादा शोर है यह देख रहे हैं तो जैसे आप रोड से करीब पचास मिटर नीच आएंगे तो आप मेरे पीछे देख रहे हैं एक यह तीती गरे आपको देखन बदरीनात के दानला समीती का भी अपना विश्राम ग्रय है महाँ पर रूप सकते हैं साथी जाद अगर बंडारा कराना चाहते हैं और वहां से जो व्यू देखने हुँ मिलता है वह जबरदस्त ही होता है वहां से आरती देख सकते हैं और बहुत ही सुन्दर नजार है और यहां पर रूम जो है वह 500 के रूपीज के आसपस आपको मिल जाएगा और सीजन में शायद हो सकता है आप पर भी हो तो मैं आपको दिखाता हूं कैसे अपने यहां पर आपको दिखाता हुए पार देख रहे हैं बदरीनात के दानात मंदिर समीती के यातरी निवास है जहा अच्छा अरेंजमेंट है और यहां से बैठके आप सामने का जो व्यू देखेंगे नीचे का वह भी अदबूत है यहां से देखने को मिलेगा आपको और एक कतीती गिरह यहीं पर है इसके बगल में ही आप वहां पर भी स्टे कर सकते हैं इसके भी रूम के जो फ्राइजिस है वह 500 रुपीज है यह सामने आप देख रहे हैं हरे कलर की विल्टिंग यहां पर भी आप स्टे कर सकते हैं वैसे लोग जो यहां पर स्टे नहीं कर नजारा ये आप देख रहे है जूला और एक तरफ है बगवान श्री राम तो दूसरी तरफ है महाकाल महादेव और अब इस पुल को हम क्रोस करके जाएंगे अपॉजिट साइड और ये पुल बहुत ज्यादा हिल भी रहे और नीचे देखे क्या नजारा है बागिरती नदी और दोनों साइड दोनों साइड देखे जैसी आप जूला क्रोस करके आएंगे तो ये पूरा मार्कीट देख रहे हैं अभी किया सुबह का टाइम है तो ज्यादा खुला नहीं है बागि यहाँ परशाद खाने के लिए आपको कही सारी दुकाने आपको देखने को मिल हैंगे और लीजे पोच गए हम संगम घाट देप्रियाग यह देख रहा है यह देखे क्या नजारा भागी रती नदीगा अल्टिमेट वियू कितना शोर है और यहाँ पर आके जो आपको मज़ा आएगा और मज़ाएगा जिस तरह वीडियो में आपको मज़ा नहीं आएगा बहुत ही सुन्दर नजार है देख रहे हैं यहाँ पर घाट के पास देखे हैं तो अपना चेंज कर सकते हैं और साथ ही प्रेयर हॉल है वो सामने आप देख रहे हैं पूरा पूरा कि वाल शेत्र के लोग भागी रती नदी को सास और अलकनंदा नदी को भव नाम से संबोधित करते हैं क्योंकि भागी रती नदी जो है बहुत ही रोदर से यह देखिए और दूसरी और देखिए क्या रूदर रूप से वहरी है भागी रती नदी जो की आ रही है गंगोतरी धाम से यह देखिए क्या अतना तेज बहाओ है इसका और जब इन दोनों का मिरा नुदा तो यहां पे दोनों बिलकुँ शान्त हो गई और मां गंगा आगे बड़ी यह देख रहा है और पहानी का बहाँ तेज होते हो बढ़ता जा रहा है देपरियाक सिर्फ संग्डम के लिए ही नहीं भगवान श्री राम के लिए भी जाना जाता है जब भगवान श्री राम ने रामन का बद किया था तो ब्रामन हत्या से मुक्ति पाने के लिए उन्होंने यही पर तपस्या की थी और यहां पर भगवान राम का रगुनात मंदिर भी है, महाके भी में आपको दर्शन करवाता हूँ, उसकी करीब 101 सीडिया चड़कर आपको उपर जाना पड़ेगा, तब आपको भगवान राम के दर्शन होगे, दिखाता हो आपको आगे, और यहां पर अनुमान शीला है, इस शीला पर राम जी की चरण पादुका है, यह देख रहा है, बगवान शीरी राम ने ब्रामन हर्त्या से मुक्ति पान इकले, जब ब्रामन का वद किया था, तो इस से मुक्ति पान इकले इसी शीला पर बैड़ कर तपस्या करी थी, और यह देख रहा है बगवान राम के यहां पे पैरों के चिनों के निशान है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ तो साथ ही शीला को जो है हनुमान शीला का जाता है यह आप देख रहे हैं बगवान शीरी राम के चरण पादु का और यह देख रहे हैं आप पर कहीं सारे प्राचीन मंदिर है जो कि आप यहां पर पूजा गड़ा सकते हैं यह देख रहे हैं पर कहीं सारी फ्राचिन गुफाए बनी विए एक वो सामने आप गुफा देख रहे हैं और एक यह गुफा बनी विए श्री गंगेश्वर महादेव की देख रहे हैं और ये नजारा देख रहे हैं आप संगम का चलिए अब आपको दर्श हंकरवात और श्री गंगेश्वर महादिप के और ये देख रहे हैं आप बोले नात का शिवलिंग और पूरा शिव परिवार देख रहे हैं पर साथ ही हमारे जंपेड मोचन बाला जी महराज की जैनंद की बाबा और ये देख रहे हैं आप ये आप स्टेर्स देख रहे हैं और वह रहा उपर रहा गुनात मंदिर बस वही तक हमें जाना है और ये बिल्कुल संगम घाट के पास ही है जैसे आप आँसे आएंगे तो आपको रास्ते में ही देख रहों मिल जागा ये देख रहे हैं ये आप देख रहे हैं रगुनात मंदिर जो की समर्पित है भगवान शिरी राम को नीचे मैंने आपको संगम पे भगवान शिरी राम के चरण पादु का दिखाये थे जहां पर उन्होंने तफस्या करी थी और ये बाकियां पे छोटे बड़े मंदिर बने वे अंदर उनके भी आप दर्शन कर सकते हैं देख रहे हैं भगवान शिरी राम के दर्शन के साथ अभी इस लोग को हम यही पे खतम करते हैं ये था रगुनात मंदिर और उसके साथ मैंने आपको संपून देप्रयाक संगम के दर्शन करा दियें कहां कहां आप दर्शन कर सकते हैं कहां पर आप स्टे कर सकते हैं यहां पर खाने पीने के आपको दुकाने दिखा दिये सम्कून दर्शन करा दिये और कोई क्वेरी होते तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किय तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा वीडियो अच्छे लगे लाइक कीजेगा शेर कीजेगा कोई क्वेरी हो कमेंट बॉक्स पताएगा हर हर गंगे जै मा गंगे जै श्रीराम जै जै श्रीराम थैंक्स पूर वाचिंग वीडियो